हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में। मैं हूं RAM VYAS YADAV. दोस्तों मैं फिर से आप लोग के लिए आज एमसीक्यू क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूं, जो कि इसका पहले एक क्लास मैंने लिया था MARKING TOOLS का, जिसमें 20 क्वेश्चन का क्लास हुआ था। बाकी क्वेश्चन मार्किंग टूल के 22 क्वेश्चन नंबर और बचे हुए हैं, उसको मैं आज हम लोग समाप्त करेंगे, ख़त्म करेंगे MARKING TOOLS जो लेसन है। तो ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, 22 क्वेश्चन है, 22 क्वेश्चन है। बने रहिए, कहीं मत जाइएगा। और अगर चैनल पे नए होंगे जो भी विद्यार्थी, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसका लाभ ले सके। दोस्तों जितने भी फर्स्ट ईयर के विद्यार्थी हैं तैयारी करने वाले, सभी के लिए बहुत ही लाजवाब और शानदार सीबीटी एग्जाम की तैयारी भाई। तो चलिए टाइम को बिना गंवाते हुए आज का क्लास शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दोस्तों, 21 क्वेश्चन नंबर और आज का पहला क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे। अगर आपको आंसर याद होगा फटाफट सभी विद्यार्थी कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कीजिएगा, जिससे कि आपका अंदाज़ा लगेगा कितना मेरा तैयारी हुआ और कितना और करने की ज़रूरत है। तो क्वेश्चन है, यूनिवर्सल मार्किंग ब्लॉक का कार्य है, क्या कार्य है भाई? यूनिवर्सल मार्किंग ब्लॉक का कार्य जो है क्या है? ऑप्शन आपका सामने है, ऊंचाई पर रेखाओं को मार्किंग के लिए, गोल रॉड का केंद्र जानने के लिए, समकोणता नापने के लिए, कोण खींचने के लिए। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? यूनिवर्सल मार्किंग जो हमारा है इसका है गोल रॉड को केंद्र जानने के लिए। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए याद कीजिएगा सभी विद्यार्थी। अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से चिन्ह माध्यम का प्रयोग ढलवा और पिटवा सतह पर करते हैं। चॉक पाउडर से, पर्शियन ब्लू से, कॉपर सल्फेट से, लाल सीसा। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number A, chalk powder से। चौक जो होता है या फिर उसका पाउडर से। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। याद कर लीजिएगा सभी विद्यार्थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिगर वाला है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन है कि दर्शाए गए बी ब्लॉक में लेवल भाग बी का क्या उद्देश्य है। ये जो हमारे बी ब्लॉक है, ये कौन सा क्या है फिगर? बी ब्लॉक का फिगर है, ध्यान रखिएगा। इसमें ये भाग जो हमारा है बी है, ठीक है। तो इस भाग का उद्देश्य क्या है? आइए ऑप्शन देखते हैं हम लोग। ऑप्शन है माप लेने के लिए, कोण मापन के लिए, क्लैंप करने के लिए, सहारा देने के लिए। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी, ये हमारा क्लैंप करने के लिए होता है, पकड़ने के लिए आसानी तरीका होता है क्लैंप करने के लिए। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी क्लैंप करने के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन भी फिगर वाला है, तो क्या है, और आप लोग ध्यान दीजिएगा। सीबीटी एग्जाम में भी अगर क्वेश्चन लॉन्ग रहेगा तो ऊपर नीचे करके आपको देखना पड़ेगा ऑप्शन को और फिगर को बढ़िया तरीके से। तो क्वेश्चन हमारा है कि चित्र में किस प्रकार के बी ब्लॉक दर्शाया गया है। ये जो हमारा बी ब्लॉक है वो किस प्रकार का दर्शाया गया है, यही पूछा जा रहा है।
तो ऑप्शन की ओर चलते हैं। ऑप्शन हमारा है single level single groove, single level double groove, double level single groove, double level double groove. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? फिगर को आप लोग बढ़िया देख लीजिए, कौन सा ग्रुप है, सिंगल है या डबल है। तो और क्वेश्चन भी देख लीजिए। चलिए ऑप्शन की ओर चलते हैं और आंसर की ओर चलते हैं। Option number B single level और डबल ग्रुप है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। क्या है? सिंगल लेवल और डबल ग्रुप का ये फिगर हमारा बना हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा फिगर वाला है, ध्यान दीजिएगा। किस चित्र में किस प्रकार का बी ब्लॉक दर्शाया गया है? ये जो हमारा चित्र दिया हुआ है ये भी बी ब्लॉक है, तो एक कौन सा बी ब्लॉक है? ऑप्शन को मैं आपको दिखाता हूँ। ऑप्शन है single level single groove, single level double groove, double level single groove, double level double groove. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? <clears throat> राइट आंसर हमारा होगा option number C, double level single groove. Option number C हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए एक बार फिगर को दिखा देता हूं मैं। ये देखिए फिगर हमारा क्या है, डबल लेवल सिंगल ग्रुप। देखिए यहाँ पे इसलिए हमारा ये है, ये लेवल जो हमारा है डबल है और ग्रुप जो हमारा दिया हुआ है सिंगल है। Option number C correct answer right answer दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, चित्र में दर्शाए गए उपकरण के द्वारा बड़े चाप एवं वृत्त खींचे जाते हैं, पहचान कीजिए। इससे भाई फिगर को पहचान करना है, बड़े चाप बड़े वृत्त खींचे जाते हैं इससे, इस फिगर से। तो कौन सा फिगर है, कौन सा टूल्स है? Divider, trammel, scriber, surface gauge. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन और फिगर आप देख लीजिए, हमारा जो होगा ये ट्रेमल का फिगर है। Option number B correct answer right answer. कौन सा फिगर है? ट्रेमल है, याद रखिएगा। और ट्रेमल से क्या होता है? तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में ही दिया हुआ है, इस उपकरण के द्वारा, इस टूल्स के द्वारा हम लोग बड़े चाप एवं वृत्त खींचते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, चित्र में दर्शाई गई टेबल पर सूक्ष्ममापी यंत्रों द्वारा मार्किंग की जाती है, पहचान कीजिए। फिगर आप देख लीजिए बढ़िया तरीके से, angle plate, surface plate, B block, उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? बहुत ही शानदार और लाजवाब इजी क्वेश्चन, सरफेस प्लेट। क्या हमारा? सरफेस प्लेट है हमारा। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि दर्श चित्र में दर्शाई गई एंगल प्लेट को किसी भी कोण पर सेट किया जा सकता है। देखिए फिगर को आप, फिगर को देख लीजिए और ऑप्शन को देखिए, ठोस angle plate, box angle plate, swivel base angle plate, slotted type angle plate. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा swivel base angle plate. Option number C हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर। आइए एक बार क्वेश्चन को और ऑप्शन को दिखा दे रहा हूँ आपको, देख लीजिए। चित्र में दर्शाई गई एंगल प्लेट को किसी भी कोण पर सेट किया जा सकता है, यानी कौन से कोण पर सेट किया जाता है, इसको कहाँ पे सेट किया जा सकता है? स्विवल बेस एंगल प्लेट पे। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, चित्र में दर्शाए गए स्क्राइबर की पहचान कीजिए। ये हमारा कौन सा फिगर है? एक स्क्राइबर का है। स्क्राइबर बहुत प्रकार के होते हैं, ठीक है, तो उसमें से कौन सा स्क्राइबर है? Pocket scriber, straight scriber, vent scriber, adjustable scriber. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर सही विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। अगर आपको याद है तो आप कमेंट बॉक्स में फटाफट कमेंट कीजिए और बताइए कि क्या राइट आंसर होगा। चलिए सही विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। ये जो हमारा है एडजस्टेबल स्क्राइबर है। अगर ये यहाँ पे अगर एडजस्ट करने के लिए नहीं दिया हो रहा था तो क्या होता? वेंट स्क्राइबर होता, लेकिन हमारा यहाँ पे एडजस्ट करने के लिए दिया हुआ है, इसीलिए इसका नाम पड़ गया है adjustable scriber. Option number D correct answer, right answer दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि चित्र में दर्शाए गए स्क्राइबरों में से पैकेट स्क्राइबर को पहचान कीजिए। इसी में ऑप्शन भी दिया हुआ, आंसर भी दिया हुआ, ए बी सी डी। इसी फिगर से पहचानना है कि पॉकेट क्या है, पॉकेट स्क्राइबर को हमको पहचान करना है। तो पॉकेट स्क्राइबर कौन सा है दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी, याद रखिएगा ये जो हमारा है पैकेट स्क्राइबर है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि चित्र में दर्शाए गए पंच का पॉइंट कोण 60 डिग्री एवं 90 डिग्री में उपलब्ध होता है, जिसका उपयोग फाइन तथा सही मार्किंग के लिए किया जाता है। कौन सा पंच होता है भाई? फिगर भी दिया हुआ है, drift punch, bell punch, automatic punch, pin punch. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number C, automatic punch. ये कौन सा पंच है? ऑटोमेटिक पंच है। ऑटोमेटिक पंच का जो हमारा एंगल होता है वो 60 डिग्री और 90 डिग्री में उपलब्ध होता है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है, 60 डिग्री और 90 डिग्री में उपलब्ध होता है। तो ये हमारा ऑटोमेटिक पंच है दोस्तों। Option number C correct answer, right answer दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि चिन्हित रेखा पर पंच करने के लिए छेद करने वाली मशीन पंच का प्रयोग किया जाता है। घंटीनुमा punch, prick punch, dot punch, centre punch. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number C, dot punch का। यानी किसी भी रेखा पे पॉइंट देना है तो वहाँ पे पंच करना है तो हॉल करना है हल्का सा, तो कौन सा पंच का प्रयोग करते हैं? डॉट पंच का। ऑप्शन नंबर सी हम लोग का करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पिन पंचों का उपयोग सिलिंड्रिकल जॉब में छेद करने के लिए किया जाता है। पिन पंच निम्न पिनों के सेट में उपलब्ध होता है। कितने सेट में उपलब्ध होता है? Five pin, six pin, ten pin, twelve pin. किसमें होता है? तो option number A five pin में उपलब्ध होता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है यूनिवर्सल सरफेस गेज का उपयोग किया जाता है। यूनिवर्सल सरफेस गेज का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन आपका सामने है, डायमेंशन ज्ञात करने के लिए, समकोण जांच करने के लिए, जॉब की ट्रूइंग के लिए, रेखांकित करने के लिए। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, जॉब की ट्रूइंग के लिए। Option number C correct answer, right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि चित्र में दर्शाए अनुसार किस युक्ति के द्वारा जॉब लेआउट रेखाएं खींची जा रही है? स्क्रैपर, स्क्राइबर, चीजल या फिर पेंसिल। क्या राइट आंसर होगा? ये जो हमारे लेआउट के द्वारा रेखा जो खींचा जा रहा है यहाँ पे, तो किस युक्ति के द्वारा खींचा जा रहा है, किस टूल्स के द्वारा खींचा जा रहा है? तो स्क्राइबर के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। ये स्क्राइबर के द्वारा हमारा रेखा खींचा जा रहा है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि चित्र में दर्शाए गए सरफेस प्लेट में एक्स के लेवल भाग को पहचान कीजिए। ये जो हमारा एक्स भाग जो दिया हुआ है उसको पहचान करना है। सरफेस प्लेट, ये फिगर तो सबसे पहले याद रखिए, फिगर हमारा क्या चीज़ का है? सरफेस प्लेट का है। ठीक है, आइए ऑप्शन की ओर चलते हैं। जिग, रिब, एज, स्ट्रेट। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा rib. Option number B correct answer, right answer. ये जो हमारा दर्शाया हुआ है रिब दर्शाया हुआ है एक्स से। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन है कि चित्र में दर्शाए गए पंच को पहचानिए। बहुत ही शानदार क्वेश्चन। चित्र में दर्शाए गए पंच को पहचानिए। यह एक पंच का फिगर है, लेकिन पंच बहुत प्रकार के होते हैं, उनमें से ये कौन सा पंच है आपको देखना है। पिन पंच, खोखला पंच, बैंड पंच या फिर डॉट पंच। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर होगा हमारा option number C, band punch. Option number C correct answer, right answer दोस्तों। याद रखिएगा हॉलो पंच बहुत सारे विद्यार्थी मार देते हैं, हॉल पंच दूसरा तरह के होता है, ध्यान दीजिएगा। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन को चलते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है कि एंगल प्लेट का माप व्यक्त किया जाता है वजन से, लंबाई से, नंबर से, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई से, किससे किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, सही विद्यार्थी फटाफट आंसर दीजिए, क्या राइट आंसर होगा? Option number D correct answer right answer दोस्तों। एंगल प्लेट का माप व्यक्त करते हैं लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई से, तीनों जब रहेगा उपलब्ध तभी हम लोग उसका व्यक्त करते हैं। चलिए option number D correct answer right answer. इसी साथ अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है एंगल प्लेट में स्लॉट किस लिए कटी जाती है? एंगल प्लेट में स्लॉट किस लिए कटी जाती है? ऑप्शन आपका सामने है, नट बोल्ट से रोकने के लिए, कसने के लिए, सॉरी, हुक आदि लगाने के लिए, भार कम करने के लिए, जॉब को सीधा रखने के लिए। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा नट बोल्ट से कसने के लिए। एंगल प्लेट में स्लॉट किस लिए काटी जाती है? तो नट बोल्ट से कसने के लिए। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन फिगर वाला है, ध्यान दीजिएगा। मशीन शॉप में जॉब की सेटिंग करने के लिए इनका उपयोग करते हैं, पहचान कीजिए। देखिए भाई फिगर देख लीजिए एक बार और ऑप्शन को भी देख लीजिए। Adjustable parallel block, solid type parallel block, fixed surface gauge, universal gauge, कौन सा है भाई? तो ऑप्शन नंबर बी हमारा correct answer right answer, solid type parallel block. Option number B solid type parallel block correct answer right answer. चलिए एक बार फिगर को भी देख लीजिए और क्वेश्चन को भी देख लीजिए, कंफ्यूज खत्म हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा है कि चित्र में दर्शाए गए सरफेस गेज में रॉकर आर्म को पहचान कीजिए। ये हमारा जो फिगर है ध्यान रखिएगा, सबसे पहले ये चित्र में दर्शाए गए सरफेस गेज में रॉकर आर्म को पहचान करना है। सरफेस गेज में जो नीचे हमारा सरफेस गेज है तो इसमें रॉकर आर्म को पहचान करना है। ए बी सी टी, इसी में आंसर भी ऑप्शन भी सभी है। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी, ये जो हमारा है रॉकर आर्म है। Option number C correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ आज का लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है कि चित्र में दर्शाए गए पंच का पॉइंट कोण साठ डिग्री होता है, इसका उपयोग स्क्राइबर द्वारा लगाई गई रेखाओं को पक्का करने के लिए किया जाता है, पहचान कीजिए। Dot punch, centre punch, prick punch, pin punch. तो आप ऐसे ही अंदाजा लगा सकते हैं, मैं तीनों को बताया हूँ कि prick punch, dot punch, centre punch का एंगल कितना होता है। तो जब यहाँ पे एंगल दे दिया है साठ दे दिया है, तो साठ जब एंगल पॉइंट इसका है तो कौन सा पंच होगा भाई? डॉट पंच होगा। एकदम correct right answer option number A dot punch. तीनों अगर आपको याद होगा तो ये सब फिगर वाला में कभी मत घबराइएगा। Option number A correct answer right answer यानी डॉट पंच है। चलिए आज का क्लास यहीं पे समाप्त होता है। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा, क्वेश्चन आपके नॉलेजेबल होगा, फ़ायदेमंद होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे जो भी विद्यार्थी नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इसलिए कि इस चैनल पे ऐसे ऐसे वीडियो मैं प्रतिदिन लाते रहता हूँ और वर्कशॉप कैलकुलेशन का बहुत जल्द क्लास शुरू करने वाला हूँ।
हो सकता है तो आज शाम तक आपको वीडियो पहुंच जाएगा और नहीं तो कल से कंफर्म चलेगा। चलिए थैंक यू दोस्तों, बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।